दोस्तो अकसर लोग मुझसे ये पूछते हैं कि सर ये जो मन है जो अशान्त रहता है उसके कारण हम हमारी जिंदगी को खुल कर नहीं जी पारें तो हम मन की अशान्ती को कैसे मिटाएं कैसे मन को शान्त करें इसी के उपर ये पूरा का पूरा सांटेफिक वीडियो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूँ इसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करियेगा मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर का नईया बी कानिर राजस्थाने से दोस्तों ये जो एक्जाम्पल में आप लोगों को एक्स्प्लेन कर रहा हूँ ये एक 32 इयर ओल्ड मेल का एक्जाम्पल है बहुत अच्छे समझेगा आपको पूरा का पूरा कॉनसेप्ट क्लियर होगा बिसिकली ये जो व्यक्ति है ये ओनलाइन करते हैं अच्छा पिछले कई टाइम से जब ये ओनलाइन गेमिंग कर रहे हैं तो उससे इनको बहुत अच्छी सी इंकम हो रहे थी अभी 3-4 महीने पहले कि 3-4 महीने पहले ये किसी ओनलाइन गेम के अंदर पाटिसिपेट कर रहे थे और वहाँ पर इनसे 15,000 जो रुपे ह वो उसके अंदर लग गए इनको 15,000 रुपे का लॉस हो गया अब जैसे ये लॉस हुआ लॉस जो है ये क्या है अन एक्सपेक्टेड है एक्सपेक्टेड गया होता है एक्सपेक्टेड ही होता है कि पैसा आए कमाई हो ये तो है एक्सपेक्टेड और पैसा जा रहा है लॉ पर लोग हमें बेटेस दे, लोग हमारे बारे बातचित करे, हमारा बिजनस बहुत अच्छे चले, खुब सारा पैसा आये, खुब सारी प्रसिद्धी हो, खुब सारी हम जो life को enjoy करने के जो भी तरीके हैं, वो सारे के सारे हमें मिले, अगर ये सारे expectations के according हो रहे हो तो हर इंसा अब इस unexpected को अगर हम कैसे deal कर रहे हैं, उस बात पर depend करेगा कि हमारा जो मन है, वो शांत होगा, या हमारा मन अशांत होगा, अब इन्होंने जो explain करने का तरीका डूंडा, इन्होंने ये तरीका डूंडा, कि ये अपने आपको लगातर कह जा रहे हैं कि मेरे साथ मैं ऐसे कै तरहूं मेरे साथ में ये कैसे हो सकता है, इन्होंने ये तरीका डूंडा, मतलब self-criticism स्टार्ट किया, और ये जो self-criticism मतलब ये नहीं होना चीए था, मेरे साथ में ऐसा कैसे हो गया, मतलब उस event को क्या कर रहे हैं, ये reject कर रहे हैं, दोस्तों हमारी life में जितने भी event होते है हमारे पास में सिर्फ दो ही choice है, या तो हम उसको accept करें, या हम उसको reject करें, अगर आप उस event को reject करते हो, तो वो आपके दिमाग में रुक जाता है, और जैसे ही वो रुकता है, फिर वो चीज आपके दिमाग के अंदर क्या बन जाती है, overthinking का part बनती है, उससे आपका मन क्या हो जाता है, अशान्त हो जाता है, जैसे कि इन्होंने किया, कोई भी event हो रहा है, तो उसके कुछ नो कुछ कारण है, आप सीधा है उसको कैसे reject कर देते हो, मानली जी कि आप सड़क पे चल रहे हैं, आपकी गाड़ी पंचर होगी, ये तो नहीं हो नहीं थी, यासा क्यू हो अप किसी मिस्थरी को बुलाना है, पंचर लगवाना है, ये है उसको एकसेप्ट करने का तरीका, जब आप उसको एकसेप्ट करते हो, तो वो चीज आपके दिमाग से निकल जाती हो और आपका मन क्या हो जाता है, शान्त हो जाता है, अब यहाँपर जो इनको लौस हुआ, दोस्तो इस चीज़ को कैसे हम accept करें, इसको समझने का तरीका है, वो बहुत अच्छे समझेगा, किस तरह सा हम इसको explain करते हैं दोस्तो हम basically जिंदगी के अंदर दो ही काम कर रहे होते हैं एक तो हम हमारी जो सीखीवी skill है उसको utilize कर रहे होते हैं और दूसरा हम skill सीख रहे होते हैं जब हम skill सीख रहे होते हैं, तब हम कुछ न कुछ fees पे करते हैं जैसा आप school में जाते हो, तो वहाँ पर school के अंदर जो education की skill आप सीखते हो, तो उसके लिए आप क्या पे करते हो फीस पे करते हो, आप driving सीख रहे हो तो उसके लिए आप फीस पे करते हो, आप कोई music सीख रहे हो तो उसके लिए कोई फीस पे करते हो, आप कोई business का गुण शीखना है, तो उसके लिए भी आप क्या करते हो, कुछ ना कुछ consultant को फीस पे करते हो, मतलब कोई ना कोई चीत जब आप अपनी जिन्दगी में सीखते हो, तो सीखिवे के लिए हम क्या करते हैं, पे करते हैं, और जब हम हमारी skills को utilize कर रहे होते हैं, मतलब हम जब दूसरों को सिखा रहे होते हैं, तो हम क्या करते हैं, पैसा earn करते हैं, हम अमारी life के अंदर qualities को क्या करते हैं, earn करते हैं, तो हम तो ही चीजे कर रहे होते हैं. तो दोस्तों, जिंदगी में जब आप कमा रहे होते हो, इसका मतलब आप अपनी skills को utilize कर रहे होते हो, और जिंदगी में जब आपको losses लग रहे होते हैं, इसका मतलब life आप से क्या ले रही है? इसका में फीस ले रहे हैं, कि skill एवज में, वो skills सीखने के एवज में जो आपके पास में नहीं हैं. यहाँ पर जो इनके साथ में fraud हुआ, इनके पास में उस fraud को identify करने की skill नहीं थी. कि किस प्रकार से जो online fraud होता है, वो online fraud क्या है, किस तरह से होता है, उसको कैसे पहचानना, य skill इनके पास में नहीं थी. इसलिए यहाँ पर इनका जो नुकसान हुआ, वो 15,000 का नुकसान किस form में था, उस fraud को पहचानने के form में. मतलब future में अगर इनके साथ में किभी भी 15,000 का अगर इस तरह का fraud होगा, इस तरह का online fraud होगा, तो यह आराम से उसको क्या कर सकते हैं, time का नुकसान हो जाता है, हमारे energy का नुकसान हो जाता है, हमारे resources का नुकसान होता है, basically वो नुकसान नहीं है, हमारे अंदर एक skill डवलप होती है, experience डवलप होता है, जो experience हमारे throughout the life काम आता है, अगर आप उसको नुकसान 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 बोलते रहते हो, तो वो चीज़ तो आपके अंदर एक emotional antibodies develop होती है, उस चीज को, उस situation को deal करने की power develop होती है, future में अगर इस तरह का event कोई भी आता है, तो आप easily उसका क्या कर सकते हो, सामना कर सकते हो तो यहाँ पर एक जो explain करने का तरीका यह है कि मेरे अंदर ये skill नहीं थी कि मैं online fraud को पहचान हूँ, लेकिन अब ये मेरे साथ में fraud हुआ, ये जो कारण हुआ, इसके कारण अब मेरे अंदर क्या होगी, skill develop होगी, अब future में कभी इस तरह का event होगा ना, तो मैं आराम से क्या कर सकता हूँ, उसको पहचान सकता हूँ, मतलब future में इस तरह का explanation दे रहे हैं कि यार मैं तो इतना चतुर हूँ, मेरे को तो सब कुछ पता है, फिर भी ये मेरे साथ में कैसे हो गया, दोस्तों ये जो चीज़ जब हम सोचते हैं कि मेरे को सब कुछ पता है, ऐसा नहीं है, हाँ हमें बहुत कुछ पता है लेकिन ऐसी भी बहुत सारी चीजें हैं जो हमें नहीं पता तो जो चीजें हमें नहीं पता और जिन लोगों को वो चीजें पता है तो उनसे वो चीजें सीखने के इवज में भी हमें कुछ न कुछ देना पड़ता है जो मैंने आपको यहाँ पर explain किया यह चीज consider कर लेना कि मुझे सब कुछ पता है यह गलत है हाँ हमें बहुत सुब कुछ पता है हमने बहुत कुछ सीखा है लेकिन ऐसी भी बहुत सारी चीजे है जो हमें नहीं पता यह thought हमेशा हमारे दिमाग में रहना चाहिए otherwise हम खुद ही किस में चले जाते हैं conflict में चले जाते हैं कि जब मुझे सब कुछ पता है तो ऐसा क्यों हुआ और ऐसा हुआ इसका मतलब मुझे सब कुछ नहीं पता तो यह क्या create कर रहा है conflict create कर रहा है तो यहाँ पर इस conflict से बचने के लिए भी हम अपने आप को यह explanation देते हैं कि नहीं दुनिया के अंदर ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं जो मुझे नहीं पता हाँ बहुत सारी चीज़ें जो मुझे पता है तो यह चीज़ें हैं वो हमारे अंदर हर एक event के acceptance डवलप करता है और जब event के acceptance हमारे अंदर डवलप होती है तो वो event हमारे दिमाग में नहीं रुकता वो हमारे दिमाग से निकल जाता है और हम easy feel करते हैं तो दोस्तो अगर हम चाहते हैं कि कोई भी event हमारा दिमाग में ना रुके हमारा दिमाग शान्त रहे तो उसके लिए उस event के acceptance डवलप होना बहुत ज़रूरी है और acceptance तभी डवलप होती है जब हम उसको सही तरीके से explain करने का तरीका डूंडते हैं CBT को हम आमारे life में use करते हैं दोस्तो हम लोगोंने CBT के उपर step by step learning का program डवलप किया है जिसका link नीचे description में दे रखा है जिसको आप अमतने अंदर install करके अलग-अलग events related explanations की power डवलप कर सकते हो जिससे आपके अंदर उस event की acceptance है वो बढ़ती है और acceptance बढ़ेगी तो आपका दिमाग क्या रहेगा शान्त रह तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा नीचे comment box में लिखकर जरूर बताएगा और अब तक यदि आपने मेरे YouTube चैनल DR KTV के subscribe नहीं किया तो please subscribe करें ताकि मेरे नए वीडियो का notification आप तक सबसे पहले पहुंचे बहुत-बहुत दिनेवाद द आप